Stock latest news update session में आपको स्वागत करता हूँ। इस वीडियो के थ्रू हम बात करेंगे स्टॉक के ऊपर आई हुई कुछ Latest News के बारे में। सो मंडे जब मार्केट ओपन होगा तो इन स्टॉक में न्यूज़ का असर आपको देखने को मिल जाएगा। वैसे दोस्तों अगर आपको stock market के Latest News चाहिए तो आप ये EH Stock Academy चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। कोई भी Latest News अगर आता है स्टॉक के ऊपर तो आप इस चैनल को आपको जल्दी जल्दी मिल जाएगा। स्टॉक न्यूज़ जो पर हमें मिल रहा है दोस्तों NTPC शेयर्स की तरफ से मिल रहा है। अगर हम NTPC शेयर्स की बात करें तो NTPC शेयर्स में बहुत ही अच्छी न्यूज़ यहाँ पर हमें मिल रहा है, क्योंकि NTPC शेयर्स यहाँ पर बड़ी रकम का इन्वेस्टमेंट करने जा रही है कंपनी में। जी हाँ दोस्तों, इसे मंडे जरूर फोकस में रखिएगा, एक बहुत बड़ा कंपनी में ये इन्वेस्ट करने जा रहा है। अगर हम न्यूज़ की तरफ चले जाए तो आप देख सकते हो NTPC बोर्ड ओकेस ग्यारह हज़ार आठ सौ चौवालीस crore investment for Talcher expansion, Talcher plant expansion. तो आप देख सकते हो NTPC ने लगभग यहाँ पर ग्यारह हज़ार आठ सौ चौवालीस करोड़ का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है और इन्वेस्ट कहाँ करेगा, ये टेलकर प्लांट्स एक्सपेंशन में करने जा रहे हैं। तो आप कह सकते हो कि NTPC की तरफ से बहुत बड़ा स्टेप्स है और NTPC शेयर्स में मंडे जैसे मार्केट ओपन होगा तो यहाँ पर अच्छी खासी तेज़ी मिल सकता है, क्योंकि जो ग्यारह हज़ार आठ सौ चौवालीस करोड़ का इन्वेस्टमेंट है ये NTPC के लिए एक बहुत बड़ा स्टेप है। तो आप जरूर फोकस में रखिएगा मंडे को। उसके बाद जो अगला न्यूज़ यहाँ पर मिल रहा है दोस्तों वो NMDC share की तरफ से मिल रहा है। दोस्तों NMDC share में बहुत ही ख़राब न्यूज़ निकल कर रहा है। अगर हम NMDC शेयर्स की बात करें तो मंडे की सेशन में इस स्टॉक में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि बहुत ही BAD News, बहुत ही बुरी न्यूज़ यहाँ पर हमें मिल रहा है NMDC शेयर्स की तरफ से। सो NMDC से क्या बुरी न्यूज़ आ रहा है तो देखिए NMDC यहाँ पर डी मार्च होने वाला है। NMDC जो आपको यहाँ पर नगर स्टील प्लांट के साथ जो Merger हुआ था, इस Merger से काल डी Merger होगा। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही ख़राब न्यूज़ यहाँ पर निकल कर है NMDC के लिए कि NMDC यहाँ पर नगर स्टील प्लांट की तरफ से यहाँ पर डी मार्च होगा। जो प्लस पॉइंट था उनको Merger हुआ था, उस Merger से यहाँ पर डी Merger होने वाला है। तो बहुत ही बुरी न्यूज़ है NMDC का स्टॉक्स में। तो NMDC को अब कल फोकस में ज़रूर रखिएगा, ये अच्छी खासी गिरावट दिखा सकता है मार्केट में। वैसे हम जानते हैं कि ग्लोबल मार्केट बहुत ख़राब है, सारे मार्केट यहाँ पर आप कह सकते हो वीक नज़र आ रहा है। उसके हिसाब से अगर कोई BAD News कोई भी स्टॉक में आती है तो आप कह सकते हो इस स्टॉक धाराशाही गिरावट यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो NMDC में भी कल वैसे ही कुछ देखने को मिल सकती है, बहुत ही ख़राब तरीके से ये गिर सकता है, तो इसे आपको सेल का मौका मिल सकता है NMDC का शेयर्स में। दूसरा जो स्टॉक न्यूज़ पर हमें मिल रहा है दोस्तों वो Reliance Industries शेयर्स की तरफ से मिल रहा है। दोस्तों Reliance Industries शेयर्स की तरफ से भी बहुत ही शानदार न्यूज़ आ रहा है, क्योंकि रिलायंस को भी यहाँ पर एक नए कॉन्ट्रैक्ट मिलने जा रहे हैं मंडे को। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर नए कॉन्ट्रैक्ट मिलना लगभग तय है। तो मंडे Reliance Industries शेयर्स को भी फोकस में रखिएगा, गया। शेयर्स भी अच्छी खासी तेज़ी आपको दिखा सकते हैं मंडे के सेशन में।
अगर हम Reliance Industries की न्यू कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो आप देख सकते हो Reliance and Adani submitted bids for a Lanco Amarkantak, यानी लैंको अमरकंटक का जो कॉन्ट्रैक्ट है, इन कॉन्ट्रैक्ट के लिए यहाँ पर रिलायंस ने भी बीट लगाए है और अदानी पर अदानी भी यहाँ पर बैट बीट लगाया है। तो आप कह सकते हो कि दोनों में से यहाँ पर जो सबसे आगे निकल रहा है वो रिलायंस, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा पैसा का बैट यहाँ पर लगा चुका है। तो फिलहाल तो यहाँ पर दोनों कंपनी अदानी और रिलायंस दोनों कंपनी ने बैट लगा रखा है। लेकिन अगर हम बात करें रिलायंस की तो देखिए रिलायंस ने अब तक उन्नीस हज़ार सात करोड़ का बैट लगा चुकी है, मतलब ये सबसे आगे निकल रहे हैं। तो कल इसे इन कॉन्ट्रैक्ट जो है ये रिलायंस को मिलने का पूरा चांस है। अगर हम Adani Power की बात करें तो Adani Power यहाँ पर अट्ठारह हज़ार करोड़ तक का बैट लगा चुका था, उसके बाद ये छोड़ चुका है। मतलब अभी तक जो सबसे ज़्यादा बैट यहाँ पर लगा चुके हैं इस कंपनी को खरीदने के लिए वो यहाँ पर रिलायंस ने जा चुके हैं। तो रिलायंस को मंडे पूरा चांस है कि इस बेट पर इस कंपनी को यहाँ पर ख़रीद ले। तो आप रिलायंस का स्टॉक को मंडे की सेशन में ज़रूर ट्रैक करके रखिएगा, क्योंकि ये जो बीट है बहुत ही अच्छी बीट है और लैंको अमेरिकन का जो कंपनी है इसे बाय करने के लिए सिंपल एक स्टेप बाकी है रिलायंस में, तो आप ज़रूर रिलायंस को ट्रैक करेगा मंडे, बहुत ही अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकता है। अगला जो न्यूज़ यहाँ पर निकल कर आ रहा है दोस्तों वो BPCL यानी Bharat petrol corporation limited, BPCL shares की तरफ से भी बहुत ही शानदार न्यूज़ निकल कर आ रहा है। वैसे BPCL भी कल एक नई चैप्टर यहाँ पर शुरू करने वाला है दोस्तों, एक नई कॉन्ट्रैक्ट इनको मिल चुका था जिनका कल उद्बोधन होने वाला है। जी दोस्तों, इनके लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ ये है कि कल इस कंपनी को रीस्टार्ट करने जा रहे कंपनी। तो आप देख सकते हो BPCL to set up solar power plant at Kochi refinery. Kochi में जो केरला में इसका रिफाइनरी था पावर पावर सोलर पावर का, इस रिफाइनरी को कल ये शुरू करने जा रहा है। ये सेटअप पूरी तरफ से सेट हो सेट है कि ये कल जो है BPCL ने सोलर पावर जो प्रोजेक्ट है ये शुरू करेगा कल से, मतलब मंडे। तो आप देखिएगा BPCL का स्टॉक में भी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि इसका जो पावर प्लांट था, जो सोलर पावर प्लांट, इसे फिर से रीस्टार्ट करेगा और रीस्टार्ट नहीं दोस्तों ये नए से शुरू किए तो आप कह सकते हो कि उद्बोधन करेगा। तो बहुत ही अच्छी खासी तेज़ी यहाँ पर BPCL का शेयर भी, भी मिल सकते हैं। तो BPCL का शेयर को भी आप ट्रैक कर सकते हो कि अच्छी मूवमेंट मिल सकती है। अगर हम उस पावर प्लांट की बात करें तो आप देख सकते हो लगभग 8.4 मेगावाट का डीसी पावर प्लांट यहाँ पर स्टार्ट होगा मानने की सेशन में। तो मुझे लगता है कि BPCL यानी भारत पेट्रोल कॉर्पोरेशन का स्टॉक में भी अच्छी खासी तेज़ी मिल सकती है, तो फोकस में ज़रूर रखिएगा मंडी की सेशन में। उसके बाद अगले जो न्यूज़ यहाँ पर निकल कर है दोस्तों वो BPCL and Bharat Gas की तरफ से निकल कर है कि क्योंकि इन दोनों में यहाँ पर Merger होने वाला है। आप देख सकते हो MC accept the merger of BPCL and Bharat Gas, मतलब Bharat Gas और BPCL इन दोनों का Merger का यहाँ पर एक्सेप्ट हुआ है। आप कह सकते हो कि बहुत बड़ा स्टेप है BPCL की तरफ से और Bharat Gas की तरफ से कि इन दोनों पे यहाँ पर मर्जर्स के लिए अप्लाई किया था और यहाँ पर इनको अप्रूवल मिल चुका है। तो मतलब BPCL एंड Bharat Gas को Merger होने वाला है। तो मंडे इसके ऊपर पूरी Latest News निकल कर आ जाएगा, पूरा डेट फिक्स्ड हो जाएगा तो आपको साथ ही साथ पता चल जाएगा। लेकिन यहाँ पर पूरी तरफ से यहाँ पर कंफर्म है कि BPCL एंड Bharat Gas का स्टॉक में आ, इन दोनों में Merger होने वाला है। तो आप देख सकते हो कि BPCL और Bharat Gas दोनों शेयर में बहुत ही अच्छी तेज़ी मिल सकते हैं मंडे के सेशन में। तो BPCL की तरफ से दो न्यूज़ है, पहला तो आपको Merger News और उसके बाद आपको जो एक नई कॉन्ट्रैक्ट भी मिल चुका है, मतलब एक नई पावर प्लांट को ये कल उद्बोधन करने वाला है। तो BPCL अच्छी खासी तेज़ी मिल सकते हैं कल स्टॉक्स में।